तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को बेसिकली इसमें क्या कर रहे हैं कि हमारे पास दो सैटेलाइट है और एक सैटेलाइट ए है जो इस आर्बिट में मूव कर रहा, उसका नाम मैं ए देता हूँ, दिस इज द सैटेलाइट। इसका मास m है और इसकी जो रेडियस है वो r है, दिस रेडियस इज r। दूसरा जो सैटेलाइट है वो इस आर्बिट में मूव कर रहा है, ये अपनी अर्थ है, ये अपनी अर्थ है। तो दूसरा जो सैटेलाइट है उसका मास 2m है और उसकी रेडियस 2r है, ठीक है। तो इन दोनों सैटेलाइट ऐसे ऐसे रिवॉल्व कर रहे हैं, तो हमें ये जो काइनेटिक एनर्जी है, kinetic energy of satellite A को वो टी ए से डिनोट करते हैं और kinetic energy of satellite A निकालना है, kinetic energy of satellite B उसको ये टी वी से डिनोट करते हैं, वो भी निकालना है और finally T A upon T B से डिवाइड कर देना है तो सोल्यूशन हो जाएगा। तो for satellite A, for satellite A के लिए लिखो, सैटेलाइट ए के लिए काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू लिखोगे तो kinetic energy of satellite A मैं लिख सकता हूँ that is T A is equal to half mass of satellite A और orbital velocity of satellite A का स्क्वायर। तो ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या होती है भाई? तो ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है half g mass m, orbital velocity किसी भी सैटेलाइट और एम रेडियस का रूट का स्क्वायर होता है, ठीक है। तो ये आ जाएगा हाफ एम और ये आ जाएगा जी एम। ऑर्बिटल वेलोसिटी रेडियस कितनी इसकी भाई? कैपिटल आर। तो कुल मिला के ए बना G M small M over two R की इक्वल। अब जी एम ओवर ये, ये पहला वाला, ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये कहानी है पहले सैटेलाइट की। तो चलो दूसरे सैटेलाइट की बात करते हैं, दूसरे वाले का क्या हाल है। तो दूसरे वाले का हाल है for second satellite, for second satellite दूसरे वाले की बात करोगे तो दूसरे वाले की, दूसरे वाले की जो कहानी है तो उसकी जो काइनेटिक एनर्जी है बी, वो बराबर होगी सैटेलाइट ऑफ बी की, वो आ जाएगी हाफ और मास ऑफ बी और ऑर्बिटल वेलोसिटी ऑफ बी का स्क्वायर। तो half mass of B equal to two M, orbital velocity G M over two R under root का होल का स्क्वायर। तो फाइनली जब मैं इसको सॉल्व करूँगा, फाइनली जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तो ये टू ये टू खत्म हो जाएगा इसको, और ये G M M over two R आ जाएगा। This is the equation number first two. तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी ऑफ बी, तो फाइनली जब तुम देख रहे हो कि काइनेटिक एनर्जी ऑफ ए और, और काइनेटिक एनर्जी ऑफ बी जब डिवाइड करोगे तो वन रेशियो वन आ जा रहा है, ठीक है। मतलब ये हुआ डिवीजन के बाद एक्चुअली वन आ जाएगा, तो हमारा बी ऑप्शन सही बन जाता है। Thanks for watching this video.